किशन लाल जोशी सीनियर सेकेटरी स्कूल में 79 लोगों के कौरोना जाच के लिए की गई रेदम सैपलें जान्च के लिए भेजा भरतपुर दीक कस्पे के किशन लाल जोशी सीनियर सेकेटरी स्कूल में बुद्वार को स्वास्थय विभाग की टीम द्वारा कौरोना जान्च के लिए रेदम सैपलिंग की गई टीम प्रभारी दोक्टर मान सिंह ने बताया कि PCM ओदी दो हिमांशु पाराशर के निर्देश पर कौरोना जान्च के 79 लोगों के रेजिस्ट्रेशन कर सैंपल लिए गए हैं इन में जनाना अस्पताल भरतपुर के स्त्री रोग विशेश जन जो कौरोना पॉजिटिव निकले है की कांटेक्ट लिस्ट में शामिल लोग, विध्यूत विभाग ती, जेल कर्मियों के साथ अन्य लोग शामिल है सैंपल लेकर जांच के लिए भरतपुर भेजे गए हैं दोक्टर मान सिंह ने बताया की इससे पूर्व 122 पुलिस कर्मियों के साथ अरसत लोग कुल 190 लोगों के सैंपल लेकर कौरोना जाच के लिए भरतपुर भेजी गई थी इन सभी की जांच रिपोर्ट नेगेटिव आई है अभी तीन दिन पहले दीक शेत्र के नगला जनूथर S.I. 97 लोगों के सैंपल जांच के लिए भरतपुर भेजे गए डा इनकी अभी रिपोर्ट आना बाकी है सब्सक्राइब करते हैं अभी तक हमारे पास में लगबग साथ लोगों का रजिस्टेशन हो चुका है और इस अभी जारी यह अपने जैसे सब्धी मंडी वाले हैं किराना ब्यापारी हैं आपके मंडी समिती में जो काम करते हैं उन लोगों क्या आप सैंपलिंग कर रही है हुआ हाँ जो चिया रही है और अधिक्सर्फा अधिकारी जी ने बताया है कि उन्होंने उनको इनफोर्म टिया है जो जो लोग आते जा रहे हैं उनका अशुरू हो जो कितने लिश्टेंगी लिश्ट है और 60 है 60 और यह से पहले कितनी सेंपलिंग हो चुकी है उससे पहले कुरिंटाइन सेंटर से लिए गये लिए और बिलॉक के अंदर सभी जगहों से लगवग लगवग सेंपल लेकर के बेजे गए हैं अब सभी की रिपोर्ट आ चुकी है और अभी नगला जनुथर और यहां से जनुथर से भी नाइटी सैवन तीन देन पहले अभी बेजे थे उनकी रिपोर्ट आना बाद उनकी आना बाकी जो नाइटी सेवन के आपके जनुथर से लिए जनुथर से लिए